नमस्कार दोस्तों, आपका फिर से एक बार स्वागत है आपके अपने चैनल AASHI EDUCATIONAL पर। तो जैसा कि सभी आपको पता है कि हम लोग यूपी जो पैट की तैयारी कर रहे हैं, पैट के क्वेश्चनों को हम सॉल्व कर रहे हैं, जो मॉडल पेपर है एक तरह से, तो उसमें जो भी क्वेश्चन बनने की चांस है उन्हीं क्वेश्चनों को हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। तो जो कि यूपी ट्रिपल एस सी जो यहाँ पर पैट का एग्जाम कंडक्ट कराती है। तो चलिए, तो इसके बारे में हम आ, कुछ चर्चा कर लेते हैं कुछ क्वेश्चनों पर। यदि आप चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन घंटे को जरूर दबाइएगा। चलिए तो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, भारत में शासन करने वाले दिए गए शासकों का क्रमानुसार सही क्रम क्या है? फर्स्ट में है शेरशाह सूरी, अकबर, अलाउद्दीन खिलजी और इल्तुतमिश इल्तुतमिश। तो ये बताइए कि इसमें जो भारत में जो शासन करने वाले हैं सबसे पहले उनका क्रम क्या है, यानी कि शुरुआत से सबसे पहले कौन आया था, किसने शासन किया था, तो फिर दूसरे नंबर पर किसने किया था, तीसरे नंबर पर किसने किया और चौथे नंबर पर किसने किया था। तो इसके बारे में थोड़े चर्चा कर लेते हैं। जो पहले नंबर पर है ये किसने किया था शासन, सबसे पहले ये बात करेंगे ये इल्तुतमिश। इल्तुतमिश ने सबसे पहले शासन किया था भारत पर, कब किया था? तो ये किया था 1211 से 1236 के बीच। यहाँ पर इस, इनके बीच इनका शासन रहा था ग्यारह, बारह सौ ग्यारह और 1236 तक के बीच इल्तुतमिश का शासन रहा था। यानी फर्स्ट नंबर पर कौन हो जाएंगे, ये इल्तुतमिश हो जाएंगे। अब सेकंड नंबर की बात करते हैं अलाउद्दीन खिलजी खिलजी। तो इन्होंने इनका जो शासन रहा, इनका कितना रहा था, इनका शासन रहा था बारह सौ छियानवे से लेकर तेरह सौ सोलह के मध्य इनका जो शासन रहा था। अब अगली बात करते हैं शेरशाह सूरी की। तो कि शेरशाह सूरी के इनका शासन, इनके बाद अलाउद्दीन खिलजी के बाद किसका रहा था, शेरशाह सूरी का। जो इनका जो काल रहा वो कितना रहा, वो रहा 1540 से 1545 ये इनका। अब अंत में कौन आते हैं, अकबर आते हैं। जो इनका शासन, इनका शासन काल कितना रहा, ये रहा 1556 से लेकर सोलह सौ पाँच तक ये इनका शासनकाल रहा। तो इसी क्रम पर रखेंगे तो पहला पहला कौन सा है, इल्तुतमिश हो जाएंगे, दूसरे कौन हो जाएंगे, अलाउद्दीन खिलजी हो जाएंगे, और तीसरे हो जाएंगे शेरशाह सूरी, और चौथे नंबर के हो जाएंगे कौन से, अकबर हो जाएंगे। जो कि ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, ये हो जाएगा चौथा तीसरा पहला दूसरा, चौथा तीसरा पहला दूसरा। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी हो जाएगा राइट आंसर, जो कि हमारे बी नंबर में दिया है, चौथा तीसरा पहला दूसरा, ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा। चलिए तो अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। I hope आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। अगला क्वेश्चन की बात कर लेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सा संत शिवाजी का समकालीन थे? शिवाजी के समकालीन कौन से, कौन सा कौन सा संत था? तो यहाँ पर संत की बात करेंगे तो ये कौन से थे, ये थे तुकाराम। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर। ये जहांगीर के समकालीन भी हुआ करते थे, याद रखिएगा किसके समकालीन हुआ करते थे, ये जहांगीर के भी समकालीन थे। मुगल साम्राज्य जो है जहांगीर, उनके भी समकालीन थे।
और ये कब, ये सत्रहवीं शताब्दी के जो एक महान संत कवि थे। कौन जी, कौन थे ये? तुकाराम जी। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है, बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? देखिए बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो ये कौन थे? ये थे Lord Warren Hasting. Lord Warren Hasting जो क्या थे? बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल थे। लेकिन यहाँ पर बात करते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट बात करते हैं, तो सत्रह सौ तिहत्तर में, याद रखिएगा सत्रह सौ तिहत्तर की बात करते हैं, सत्रह सौ तिहत्तर में एक रेगुले-, रेगुलेटिंग एक्ट पारित हुआ था। कौन सा? रेगुलेटिंग एक्ट पारित हुआ था। एक्ट एक पारित हुआ जिसके तहत, जिसके तहत सत्रह सौ चौहत्तर में, चौहत्तर में ये क्या बने? ये वारेन हेस्टिंग क्या बने? बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल बने। और भारत के उसी समय तभी, तभी से उनको भारत के प्रथम वास्तविक गवर्नर जनरल माने गए, भारत के भी। चलिए, तो I hope आप लोगों को ये क्वेश्चन समझ में आ चुका होगा। और यहाँ पर सत्रह सौ तिहत्तर की बात करें तो सत्रह सौ तिहत्तर में एक सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हुई थी। ये कब हुई? सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के पार्ट, रेगुलेटिंग एक्ट के तहत ही हुई थी। सत्रह सौ चौहत्तर में हुई थी ये। और ये इसके तहत कहाँ कहाँ ये जो, जो न्यायालय, न्यायालय खोले गए थे, कहाँ कहाँ खोले गए थे, वो आपको कमेंट करके बताना है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है, चरक संहिता का संबंध किससे है? देखिए चरक संहिता राजनीति, चिकित्सा, वास्तुकला एंड गणित, ये सभी क्वेश्चन पता होगा, सबका आंसर सभी को इसका आंसर पता होगा। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा चिकित्सा, यानी चिकित्सा, चिकित्सा से संबंधित कौन कौन से हैं? ये हैं चरक संहिता। अब ये क्या है? एक है ये आयुर्वेदिक, जो एक चरक क्या है, एक आयुर्वेदिक मूल ग्रंथ है और ये संस्कृत भाषा में लिखा हुआ था, याद रखिएगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा चिकित्सा। कौन सा, कौन सा ग्रंथ है? यह एक आयुर्वेदिक, चरक आयुर्वेदिक का एक मूल ग्रंथ है। आयुर्वेदिक चरक, आपको क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि चरक संहिता किस प्रकार की, उससे चिकित्सा संबंधित है, तो कौन सी हो जाएगा? आयुर्वेदिक। कौन सी हो जाएगी? आयुर्वेदिक, आयुर्वेदिक। और ये किस भाषा में लिखा हुआ था ये? तो ये था संस्कृत भाषा में। कौन सा था? संस्कृत भाषा में। चलिए अगला क्वेश्चन की बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही सम्मिलित नहीं है? देखिए तो दो सौ इकसठ बीसी में क्या हुआ था? कलिंग युद्ध, ये बिल्कुल सही है। यहाँ पर बात करेंगे ये भी सही है। अभी अठहत्तर, जो अठहत्तर एडी है इसमें शक संवत की शुरुआत हुई थी। और 622 में क्या हुआ? मुस्लिम युग की शुरुआत हुई थी। लेकिन जो औरंगजेब है इनकी मृत्यु 1709 में नहीं हुई थी, इनकी मृत्यु कब हुई थी? 1707 में। 1707 में इनकी मृत्यु हुई थी कब? 3 मार्च को। याद रखिएगा 3 मार्च को औरंगजेब की मृत्यु हुई थी 1707 में। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं कलिंग युद्ध। कलिंग युद्ध एक ऐसा युद्ध है जिसको सिर्फ किसने जीता था? ये जीता था अशोक ने, सम्राट अशोक ने जीता था। तो ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनता है कि कलिंग युद्ध एकमात्र और एकमात्र युद्ध जो किसने जीता, जो कि अशोक नहीं जीता और वो यही लड़े थे। और ये किस किस के बीच हुआ था? तो ये हुआ था अशोक और किस किस के बीच हुआ था? अशोक, सम्राट अशोक वर्सेस राजा अनंत पद्मनाभन। किसे हुआ था? राजा अनंत अनंत पद्मनाभन, इनके बीच ये युद्ध हुआ था। कौन सा? कलिंग युद्ध। कब हुआ था? दो सौ इकसठ बीसी में। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसे भारत के ग्रांड मैन के नाम से, ग्रांड ओल्ड मैन के नाम से जाना जाता है? तो ये देखिए सभी किसका जो आंसर है किसे जानते हैं, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A Dadabhai Naoroji, जिन्हें हम ग्रांड ओल्ड मैन यानी कि ग्रांड ओल्ड मैन के नाम से भी इनको जाना जाता है। तो इनके बारे में बात कर रहे हैं दादा भाई नौरोजी, इनके इन्होंने जो अध्यक्षता की, कांग्रेस की अध्यक्षता की, एक तो दूसरी दूसरी जो अध्यक्षता हुई थी, दूसरे कांग्रेस की बैठक हुई थी उसकी अध्यक्षता की, एक तो नौवीं की, नौवीं जो कांग्रेस अध्यक्षता हुई थी, और एक हुई थी बाईसवीं कांग्रेस भी जो कांग्रेस अध्यक्ष, कांग्रेस बैठक सभी संविधान उसकी कांग्रेस की जो बैठक हुई थी उसकी अध्यक्षता एक तो दूसरी हुई थी तब उसमें अध्यक्षता की, एक नौवीं हुई थी उसमें अध्यक्षता की, और बाईसवीं हुई थी उसमें अध्यक्षता की किसने? दादा भाई नौरोजी ने। तो एक ये कौन से थे? ये एक किस, किस कौन से थे? ये थे पारसी। याद रखिए ये भी क्वेश्चन बनता है, कौन थे ये? एक पारसी थे। चलिए तो दादा भाई नौरोजी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है, सन 1915 से 16 में किसके नेतृत्व में दो होम रूल लीग शुरू हुई? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा Annie Besant and Lokmanya Tilak. Option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, निम्न का मिलान करें, ब्रह्म समाज, रामकृष्ण मिशन, आर्य समाज और सत्यशोधक समाज। देखिए ये एक समाज समाज सुधारक हैं, इन्होंने इनके जो आपने पढ़े होंगे इनके बारे में तो आप इनको जरूर आराम से लगा सकते हैं। इसके जो राइट आंसर हो जाएगा ब्रह्म समाज यानी कि राजा राम मोहन राय। ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की? राजा राम मोहन राय ने, मोहन, मोहन राय ने की थी। और रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी ये भी आप बताइएगा। जब तक आप ही लगाइए हम भी लगाते हैं। तो यहाँ पर देखिए जो आर्य समाज की स्थापना कौन थे? ये स्वामी दयानंद सरस्वती। और ये सत्यशोधक समाज के कौन थे? ज्योतिबा फुले। और ये रामकृष्ण मिशन है, ये है स्वामी विवेकानंद। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ये देखिए ए का क्या हो जाएगा? तीसरा, ए का तीसरा और बी का पहला और तीस, तीसरे का दूसरा और डी का पांचवा।
ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। Option number C is the right answer. Question number eight का क्या हो जाएगा? C is the right answer. चलिए अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है, करो या मरो का नारा किसने दिया था? करो या मरो का नारा किसने दिया? तो ये किसने दिया था? ये क्वेश्चन सभी को पता है इसका आंसर। ये किसने दिया था? महात्मा गांधी ने दिया था। अब महात्मा गांधी ने कब दिया था ये बताइए। सबसे पहले आपको बता दें कि जो महात्मा गांधी ने दिया था, ये जब द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा था उसके बाद, उसके तुरंत बाद ही, जब जैसे द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त हुआ उसके तुरंत बाद ही ब्रिटिश शासन से, ब्रिटिश, जो भारत में ब्रिटिश का शासन था उसको समाप्त करने के लिए आठ अगस्त, याद रखिएगा, आठ अगस्त 1942 को बॉम्बे की जो कांग्रेस अधिवेशन हुआ, कांग्रेस का जो बैठक हुई थी, उसी में यह नारा दिया था। आ, क्या दिया था, किसने दिया था? महात्मा गांधी ने दिया था, दिया था आ, करो या मरो, यानी ब्रिटिश शासन से मुक्ति पाने के लिए यह नारा दिया गया था। कब दिया था? दूसरी द्वितीय विश्व युद्ध के बाद। द्वितीय विश्व युद्ध कब हुआ था? ये हुआ था उन्नीस, ये हुआ था उन्नीस सौ उनतालीस में, याद रखिएगा। और पहला कब हुआ था ये आपको कमेंट करके बताना है। चलिए अब इसकी बात कर लेते हैं सुभाष चंद्र बोस की। सुभाष चंद्र बोस का जन्म कब हुआ था? क्योंकि ये अलग से टॉपिक दिया हुआ है हमारे सिलेबस में, तो इनका जो जन्म हुआ था कब हुआ था? ये हुआ था तेईस जनवरी, तेईस जनवरी अठारह सौ संतानवे को इनका जन्म हुआ था सुभाष चंद्र बोस जी का। चलिए अगले क्वेश्चन की बात कर लेंगे। अगला क्वेश्चन है, जब सुभाष चंद्र बोस ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष, अध्यक्ष पद से इस्तीफा दिया तो इस पद का प्रस्ताव किसे दिया गया? तो क्वेश्चन नंबर टेन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। इनको प्रस्ताव दिया किसको, आ, किसको दिया था? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? C is the right answer. चलिए अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। सलाल पन बिजली परियोजना किस नदी पर स्थित है? सलाल पन बिजली परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो ये किस नदी पर है? तो ये है चिनाब नदी पर। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा राइट आंसर। जो सल, जो सलाल पन बिजली परियोजना किस नदी पर चलाई जाती है? चिनाब नदी पर चलाई जा रही है। चलिए अगला क्वेश्चन है, बसंत विषुव, बसंत विषुव होता है 21 मार्च, अठारह जून, 23 सितंबर या फिर 22 दिसंबर को। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, 21 मार्च को इसका राइट आंसर हो जाएगा। 21 मार्च को क्या होता है? बसंत विषुव होता है 21 मार्च को। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। राजस्थान में खेतड़ी परियोजना किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? देखिए खेतड़ी की बात करेंगे तो ये किससे ऑप्शन आज सीधा डायरेक्ट इसका आंसर करेंगे क्या हो जाएगा? तांबा जो इसका राइट आंसर है। यहाँ कहाँ पाया जाता है? राजस्थान में। राजस्थान में कहाँ पाया जाता है? खेतड़ी परियोजना के तहत इसका उत्पादन होता है तांबे का। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। अगला क्वेश्चन क्या है?
काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो कहाँ पर स्थित है? तो ये आप सभी को पता है कि काजीरंगा है, ये कहाँ है? असम में। काजीरंगा जो राष्ट्रीय उद्यान है असम में, यहाँ पर क्या पाया जाता है? एक सींग बड़ा गेड़ा हाथी यहाँ पर प्रसिद्ध है। यहाँ पर कौन सा कौन सा जानवर पाया जाता है? एक सींग वाला गेड़ा हाथी यहाँ पर पाया जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी हिमालयी नदी तंत्र की नदियां हैं? देखिए जो हिमालय नदी तंत्र यानी कि जो हिमालय से निकलती हैं वो नदियां कौन कौन सी हैं? इन चारों में से कावेरी, गंगा, ब्रह्मपुत्र और गोदावरी। ये सभी को पता है कि जो हमारी गंगा है ये हमारे उत्तराखंड यानी कि उत्तरी भाग से निकलती है, उत्तरी उत्तरी भारत से निकलती हैं और हमारी ब्रह्मपुत्र भी उत्तरी भारत से निकलती है। जैसा कि आपको सभी सभी को पता है कि उत्तरी भारत हमारा क्या है, हिमालय ग्लेशियर से ज़्यादातर बना हुआ है, हिमालय क्षेत्र है और नहीं वहीं पर हिमालय पड़ता है। तो ये दोनों ही नदियाँ जो है हमारे कहाँ से निकलती हैं? हिमालय से निकलती हैं। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? दूसरा और तीसरा, यानी कि option number B is the right answer. दूसरा और तीसरा option number B is the right answer. चलिए अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है, बैंक दर का अर्थ क्या है? साहूकारों साहूकारों द्वारा ली जाने वाली ब्याज दर, अनुसूचित बैंकों द्वारा ली जाने वाली ब्याज दर, बैंकिंग संस्थानों के लाभ की दर, देश के केंद्रीय बैंक द्वारा ली जाने वाली आधिकारिक ब्याज दर। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा is the right answer. इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा राइट आंसर। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। यदि आरबीआई नकद कोषानुपात को घटा दे तो साख सृजन पर क्या असर होगा? तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी हो जाएगा। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगी। क्या हो जाएगा? जो ये क्या हो जाएगी? आरबीआई जो नकद कोषानुपात को घटा दे तो उसका क्या असर किस पर पड़ेगा? ये जो सर्जन है, खास साख सर्जन, ये क्या आ जाएगी? इसमें बढ़ जाएगी ये। चलिए अगला क्वेश्चन है, इनमें से किस प्रकार की अर्थव्यवस्था में संस्थानों संसाधनों पर निजी अधिकार होते हैं और आर्थिक आर्थिक गतिविधियों का मुख्य उद्देश्य लाभ अर्जित करना होता है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा पूंजीवादी। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा is the right answer, option number A पूंजीवादी। चलिए अगला क्वेश्चन है, सौ रुपए का नोट किसके द्वारा हस्ताक्षरित होता है? तो ये आपको सभी को पता है कि जो इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा है? ये आरबीआई के गवर्नर जो होते हैं, सौ रुपये यानी कि एक दो, दो रुपए और दो से अधिक रुपए, दो और दो और दो और दो से अधिक, दो से अधिक के जो नोट होते हैं उन पर हस्ताक्षर कौन करता है? वो करता है आरबीआई। लेकिन इसके पहले के जो हस्ताक्षर कौन करता है? वो वित्त सचिव करते हैं, यानी भारत सरकार करता है। जो यानी एक रुपए के नोट पर कौन हस्ताक्षर करता है? वो करता है वित्त सरकार, यानी भारत सरकार करती है। चलिए अगला कौन सा है? अगला क्वेश्चन है, फेमा का पूर्ण रूप क्या है? देखिए फेमा का जो फुल फॉर्म क्या होता है ये आप सभी को बताना होगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा foreign exchange management act. Option number क्या हो जाएगा? Option number B is the right answer. चलिए अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है, संविधान में जन स्वास्थ्य एवं जन स्वास्थ्य एवं स्वच्छता किसमें शामिल है? संविधान में। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ये क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, जो कि राज्य सूची हो जाएगा। Option number option number A हो जाएगा राज्य सूची। अब यहाँ पर बता दें राज्य सूची में कुल कितने विषय हैं ये आपको बताना होगा। तो कितने विषय हैं? ये कुल हैं इकसठ विषय। और समवर्ती सूची में कितने हैं? ये सूची कितनी है? ये बावन है। लेकिन संघ सूची में कितने हैं? ये कितने हैं? कुल हंड्रेड, कुल सौ विषय इसमें दर्शाए गए हैं। राज्य सूची में कितने हैं? इकसठ विषय हैं। समवर्ती सूची में बावन विषय हैं और संघ सूची में सौ विषय हैं। ये भी क्वेश्चन डायरेक्ट क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। तो चलिए अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। ये कुछ सूचियाँ दी हैं उनमें आप उनको देख लीजिएगा एक बार। भारत में पंचायती राज व्यवस्था किसके अंतर्गत रखी गई है? तो यहाँ पर देखिए सभी को पता है जो पंचायती राज व्यवस्था है किसके अंतर्गत रखी गई है? ये रखी गई है राज्य के नीति निर्देशक तत्व के अंतर्गत रखी गई है। अब ये राज्य के नीति निर्देशक तत्व जो हैं कहाँ से कहाँ तक हैं, ये आर्टिकल किस भाग में है, ये भी देखिए, देखिए इसको जो भाग है, ये भाग जो पड़ता है वो कौन सा है? ये है चौथा भाग, चार में है, वर्णित है। और ये आर्टिकल कहाँ से कहाँ तक चलता है? ये चलता है छत्तीस से लेकर इक्यावन, छत्तीस से लेकर इक्यावन तक ये राज्य के नीति निर्देशक तत्व चलते हैं। अब राज्य के नीति निर्देशक तत्व कहाँ से लिए गए हैं? ये कहाँ से लिए गए? ये लिए गए हैं आयरलैंड से। कहाँ से लिए गए हैं? आयरलैंड से। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। अगला क्वेश्चन क्या है? शिक्षा का अधिकार एक मौलिक अधिकार है जो कि संबंधित है। शिक्षा का अधिकार किससे संबंधित है? ये जो कि मौलिक अधिकार है किससे संबंधित है? ये है अनुच्छेद इक्कीस ए से संबंधित है। इसमें क्या है कि छः से, इसमें है छः से लेकर चौदह वर्ष के बच्चे, चौदह वर्ष के बच्चे बच्चों को निःशुल्क शिक्षा देने का प्रावधान है। और ये कब जोड़ा गया था? इक्कीस में, इक्कीस ए कब जोड़ा गया था? ये जोड़ा गया था छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम के अधिनियम 2002 में ये यह संशोधन किया गया था। इसमें ये इक्कीस ए अनुच्छेद जोड़ा गया था। किसमें? इक्कीस में। चलिए अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन की बात करेंगे। निम्नलिखित में से किसने संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव रखा था? तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ये क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर। जवाहरलाल नेहरू, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने जो संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव रखा था। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करेंगे।
अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अल्पसंख्यकों के हित निहित हैं? तो किसमें है? ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद 29 में जो अल्पसंख्यक हैं और बहुसंख्यक हैं, इन दोनों का ही इसमें इनके बारे में बताया गया है। चलिए अनुच्छेद 29 में। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है जो कि अब साइंस के क्वेश्चन चल रहे हैं। यदि आप चैनल पर पहली बार हैं या वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो आप वीडियो को जरूर लाइक करेगा और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑन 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 कर लीजिएगा, ताकि जो भी अपडेट मिले, अपडेट है वो आपको सबसे पहले पहुंचती रहे। चलिए, ठोस चालक में धारा प्रवाह होती है। ठोस चालक में धारा वाहक होते हैं, ये कौन होते हैं? ये होते हैं ऑप्शन नंबर सी, मुक्त इलेक्ट्रॉन। यदि इलेक्ट्रॉन मुक्त होंगे तो ठोसों में धारा का प्रवाह होता रहेगा। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? Option number C. चलिए अगला क्वेश्चन है, प्रकाश वर्ष किसके मापन की इकाई है? तो यहाँ पर सभी को पता है जो प्रकाश वर्ष है ये किसके, ये एक वर्ष में जो प्रकाश द्वारा निर्वात में चली गई दूरी उसकी जो है वही प्रकाश द्वारा प्रकाश वर्ष नापने की इकाई मानी जाती है। यानी एक वर्ष में निर्वात में प्रकाश द्वारा चली गई दूरी, ये एक प्रकाश वर्ष के बराबर होता है। चलिए इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C is the right answer. तो एक प्रकाश वर्ष, एक प्रकाश वर्ष कितना होता है वो आपको बताना है। एक प्रकाश वर्ष किसके बराबर होता है वो आपको बताना है। चलिए इसकी चाल के बारे में पूछ रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम क्या है? देखिए ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम क्या है? या C A O C L two, इसका क्या है रासायनिक नाम है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा right answer, option number B. चलिए अगला क्वेश्चन है, 18 कैरेट सोने में खरे सोने का परसेंट क्या है? खरे सोने का परसेंट क्या है ये सभी को पता है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा 75% जो खरे सोने का परसेंट है। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। ये नॉर्मल क्वेश्चन है, संतरे में बहुतायत में क्या पाया जाता है? संतरे में सभी पाते हैं, सभी को जानता है, सभी पता है कि क्या पाई जाती है, विटामिन सी जो होते हैं संतरे में पाई जाती है। अब विटामिन सी का जो रासायनिक नाम वो क्या होता है वो आपको बताना है। क्या होता है? एस्कॉर्बिक एसिड। और ए का क्या होता है? ए का होता है कैल्सीफेरॉल, और ए के ए का होता है रेटिनॉल, रेटिनॉल। बी का होता है थायमीन, डी का होता है कैल्सीफेरॉल, कैल्सीफेरॉल।
और ई का होता है टोकोफेरॉल, याद रखिएगा। और के का होता है फिलोक्विनोन। तो यहाँ पर जनरल साइंस ही पढ़ के जाइएगा। और यदि इसी तरह का वीडियो पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को लाइक भी करें। चलिए, तो इसी तरह अपना ध्यान रखें। Take care and bye bye.